पर इसका अर्थ ये नहीं कि हम हमारी संस्कृति, हमारे कल्चर को कुछ चमत्कार तक सीमित करके रख दे। हमारी सभ्यता, हमारी संस्कृति तो एग्जैक्टली इससे अपोजिट कहती है। हम हम उस सभ्यता से आते हैं जिसमें यह कहा गया है कि भाई भगवान आपके मित्र ही क्यों ना हो, भगवान आपके सखा ही क्यों ना हो, भगवान आपके सगे संबंधी ही क्यों ना हो, सगे संबंधी या मित्र छोड़िए, भगवान आपका रथ ही क्यों ना हाँक रहे हो, फिर भी आपके दुख, आपका भय, आपकी शोक, आपकी चिंता चमत्कार से नहीं मिटती है। आपका भय, आपकी शोक, आपकी चिंता, आपका दुख ज्ञान से ही मिटता है। वो आत्मज्ञान था, वो आत्मविद्या थी, वो ब्रह्म विद्या थी, वो Advait Vedant का ज्ञान था। हमारी संस्कृति ने तो इतना महान दर्शन, इतनी महान फिलॉसफी, इतना सूक्ष्म मनोविज्ञान पूर्ण पूरे विश्व को दिया हुआ है, जिससे सूक्ष्म मनोविज्ञान इस धरती पर फिर से कभी लिखा नहीं जा सकता और ये अकाट्य सत्य है। इतनी महान सभ्यता से हम आते हैं और उसको कुछ चमत्कारों तक सीमित करके रखना। हमारी संस्कृति तो कहती है कि भाई जीते जी जीवन मुक्ति प्राप्त करना, कोई मृत्यु के बाद में कोई आपको स्वर्ग का सुख दिखाए या नरक का भय दिखाए, वो वो हमारी संस्कृति नहीं सिखाती है। और सबसे दुख की बात क्या है देखिए आप दोस्तों, कि मैं देख रहा हूं कई सारे वीडियोस किसी जादूगर को ला करके बिठा रहे हैं स्टूडियो में। क्या प्रेजेंट करने का प्रयास किया जा रहा है आज की नई जनरेशन के सामने कि Sanatan Sanskriti और हमारे संत ऐसे चमत्कार दिखाते हैं। मेरे गुरुदेव ने सौ दो सौ नहीं, हजार दो हजार नहीं, लाखों लाखों आदिवासियों की घर वापसी करवाई। पचास वर्षों तक मेरे गुरुदेव ने निस्वार्थ भाव से सेवा की। कभी इन सेवा कार्यों को उन्होंने लोगों के सामने नहीं लाया, नहीं कभी उस कभी उसकी एडवर्टाइजमेंट उन्होंने नहीं की। ये मानवता, परोपकार, ये हमारी सभ्यता सिखाती है। अपने शरीर से, अपनी शारीरिक इच्छाओं से, लौकिक इच्छाओं से, भौतिक सुखों से ऊपर उठकर हम समाज की सेवा में अपने शरीर का उपयोग करें और अपने आत्म तत्व को प्राप्त करें, अपने आत्म तत्व के उस ज्ञान को प्राप्त करें। ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम। दोस्तों, पिछले कुछ दिनों जो देश में एक विवाद चल रहा है, कथाकार धीरेन्द्र शास्त्री और उन पर अनीस वालों ने, अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति वालों ने जो आरोप लगाया है या चैलेंज किया है, उसको लेकर जो पूरा एक विवाद चल रहा है या जिसे खड़ा किया गया है, उसको लेकर कई सारे वीडियोस आपने सोशल मीडिया हो, न्यूज़ चैनल्स हो, उन पर कोई कई सारे वीडियोस, डिबेट्स वगैरह आपने देखे ही होंगे। ऐसा कोई नहीं होगा उसके जिसके सामने ये विवाद अभी तक नहीं आया हो। पर देखिए, ये जो पूरा विवाद जो खड़ा किया गया है ना, या जैसा आपको सामने से दिख रहा है ये पूरा विवाद, मुझे इसके पीछे का एजेंडा कुछ और ही लग रहा है। मतलब जैसा कुछ दिखाया जा रहा है, या इवन आपने कई सारे राष्ट्रवादी क्रिएटर्स के वीडियोस वगैरह भी इसको लेकर देखे होंगे, पर मुझे या मेरा जो मत है, मेरा जो दृष्टिकोण है इस उसको इस पूरे विषय को लेकर पूर्ण रूप से अलग है। और मेरे अनुसार ये जो कुछ भी, जैसा भी इसके दोनों ही पहलू अगर हम देखें, चाहे किसी भी साइड से, चाहे अनिस वालों की साइड से या कथाकार जो धीरेन्द्र शास्त्री है उनकी साइड से, दोनों ही साइड से Sanatan Sanskriti के लिए तो ये पूरा का पूरा जो एक विवाद जो खड़ा किया गया है वो हमारे संस्कृति की दृष्टि से बहुत बहुत ज़्यादा घातक मुझे लग रहा है। देखिए, सबसे पहली बात तो जो अनिस है, अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति, आ, ये तो मतलब मैंने जब पहली बार इसका गठन किया गया था, मेरे गुरुदेव ने कई बार सत्संग के माध्यम से इसके एजेंडा को लेकर, इसके पीछे की मुख्य मानसिकता क्या है, कैसे एक हिंदू विरोधी मानसिकता है, केवल केवल कैसे हिंदू संतों को ही इसके माध्यम से कैसे टारगेट किया जा रहा है, इसको लेकर कई बार मेरे गुरुदेव ने अपने सत्संग के माध्यम से बताया था। और अनीस का केवल जो हिंदू संतों को या जो हिंदू साधु हो, कथाकार हो, उनको केवल कैसे टारगेट करने का प्रयास किया जाता है, यह हमने इससे पहले कई बार देखा हुआ है। तो इसको कोई संदेह नहीं कि भाई अनिस का जो एजेंडा है आ, वो पूर्ण रूप से उसमें एक हिंदू विरोधी मानसिकता हमें देखने को मिलती है। पर दूसरी तरफ हम जो कथाकार धीरेन्द्र शास्त्री है उनको जिस प्रकार से आ, जो कुछ जैसा जस्टिफिकेशन दिया जा रहा है ना, वो हमारे कल्चर की दृष्टि से, हमारी संस्कृति की दृष्टि से मुझे बहुत बहुत घातक लग रहा है। मतलब जो कुछ चमत्कार वगैरह की बातें जो कही जा रही है और उसको लेकर जस्टिफिकेशन जो कुछ लोग दे रहे हैं ना कि भाई मिशनरीज भी तो ऐसा करते हैं, हाँ, वो भी तो ढोंग पाखंड से रा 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 करके या कुछ ऐसे सीढ़ी से छू लिया, तेल की बोतल से छू लिया या कुछ ऐसी कुछ शब्द बोल दिया और उसको लेकर ऐसे लोग ज़मीन पर लोटपोट होने लग जाते हैं, तो वे मिशनरीज भी तो ढोंग पाखंड से करते हैं, तो केवल कथाकार धीरेन्द्र शास्त्री को ही क्यों टारगेट किया जा रहा है? ऐसा जो जस्टिफिकेशन दे रहे हैं वो हमारे कल्चर के लिए, हमारी इतनी महान सभ्यता, हमारी इतनी महान संस्कृति जिसने अद्वैत Advait Vedant जैसा दर्शन पूरे विश्व को दिया। Advait Vedant एक ऐसी फिलॉसफी है, ऐसा दर्शन है, ऐसा मनोविज्ञान है जिसे इस धरती पर फिर से कभी लिखा नहीं जा सकता, उससे सूक्ष्म मनोविज्ञान कभी लिखा नहीं जा सकता और ये अकाट्य सत्य है। इतना महान दर्शन जिस सभ्यता ने दिया उसको आप ढोंग और पाखंड के लेवल पर लाकर खड़ा कर रहे हैं या उस ये जस्टिफिकेशन दे रहे हैं आपकी मिशनरीज ऐसा करते हैं, वो ढोंग और पाखंड से लोगों को कन्वर्ट करते हैं ना। ये ये नई जनरेशन, अगली जनरेशन के सामने हम हमारे कल्चर को, हमारी संस्कृति को कैसे प्रेजेंट कर रहे हैं? हम हमारे कल्चर को क्या चमत्कार तक सीमित रख रहे हैं? हाँ, धीरेन्द्र शास्त्री उन्होंने जो कुछ लोगों की घर वापसी करवाई, इसके लिए बिल्कुल उनका समर्थन है, स्वागत है, इसमें कोई संदेह नहीं। पर इसका अर्थ ये नहीं कि हम हमारी संस्कृति, हमारे कल्चर को कुछ चमत्कार तक सीमित करके रख दे।
हमारी सभ्यता, हमारी संस्कृति तो एग्जैक्टली इससे अपोजिट कहती है। हम, हम उस सभ्यता से आते हैं जिसमें यह कहा गया है कि भाई भगवान आपके मित्र ही क्यों ना हो, भगवान आपके सखा ही क्यों ना हो, भगवान आपके सगे संबंधी ही क्यों ना हो, सगे संबंधी या मित्र छोड़िए, भगवान आपका रथ ही क्यों ना हाँक रहे हो, फिर भी आपके दुख, आपका भय, आपकी शोक, आपकी चिंता चमत्कार से नहीं मिटती है। आपका भय, आपकी शोक, आपकी चिंता, आपका दुख ज्ञान से ही मिटता है, अज्ञानता के दूर होने से ही मिटता है। तो हमारी संस्कृति तो ज्ञान की महिमा बताती है। अर्जुन, भगवान श्री कृष्ण तो उनके साथ में ही थे, केवल साथ में नहीं थे, केवल उनके सखा नहीं थे, केवल उनके संबंधी नहीं थे, उनका रथ हाँक रहे थे, पर फिर भी अर्जुन का दुख कोई चमत्कार से मिटा या भगवान श्री कृष्ण ने कोई चमत्कार से उनका दुख मिटाया? नहीं। जब अर्जुन हाथ जोड़कर भगवान श्री कृष्ण के सामने बैठते हैं और कहते हैं वो बुद्धि योग मुझे दीजिए, वो ज्ञान योग मुझे दीजिए, मेरा विषाद दूर करिए। जब वे भगवान श्री कृष्ण को गुरु रूप में स्वीकार करते हैं और भगवान जब उन्हें वो आत्मविद्या, वो आत्मज्ञान, वो ब्रह्म विद्या जब वो देते हैं, जो हमें लौकिक सुख से, शारीरिक सुख से, शरीर से ऊपर उठकर अपने आत्म तत्व की पहचान कराती है जो विद्या, वो, वो ज्ञान जब भगवान अर्जुन को देते हैं तब अर्जुन का विषाद दूर होता है। नष्टो मोह स्मृति लब्ध्वा, तब उनका मोह नष्ट हो जाता है और अपनी स्मृति, अपने आत्म तत्व की स्मृति अर्जुन को प्राप्त होती है। भगवान ने किसी चमत्कार को बहुत, चमत्कार तो छोड़िए, भगवान कोई, हाँ, आप उपवास करने वाला बहुत महान योगी है, या कोई तपस्या करने वाला बहुत महान योगी है, या किसने पंद्रह वर्ष तक, बारह वर्ष तक एक, एक तप तक अपना हाथ ऊपर करके रखा हुआ है, कई सारे ऐसे साधु, योगी, तपस्वी आपको मिलेंगे। उनको सबसे महान योगी हमारा भगवान श्री कृष्ण ने नहीं कहा। किसे कहा है सबसे महान योगी? सुखम वायदि वा दुखम स योगी परमो मतः समत्वम योग उच्यते। जो सुख दुख में सम रहे, उस समत्व योग का पालन करने वाला जो योगी है वो सबसे उच्च है। सुखम वायदि वा दुखम स योगी परमो मतः, वो परम योगी है। सुखे दुखे समय कृत्वा लाभा लाभो जया जयो, जो सुख दुख में, लाभ हानि में, मान अपमान में, हर परिस्थिति में जो अंदर से सम रहे, अपने आप के, अपने आप को उस आत्म तत्व के रूप में जो जानता है और हर परिस्थिति में जो सम रहता है, वो योगी सर्वोच्च है। किसी के पास में बाहर की कोई सिद्धि हो और कोई आपको चमत्कार करके ये कहे कि आपके कुछ दुख मिट जाएंगे, ये हमारी सभ्यता, ये हमारी संस्कृति नहीं सिखाती है। हमारी संस्कृति में ज्ञान को सर्वोच्च, सबसे ऊपर रखा गया है। हाँ, इसका मतलब ये नहीं है कि भाई कुछ सिद्धियां नहीं होती या चमत्कार नहीं होते। कई सारे सिद्ध योगी होते हैं, हनुमान जी के पास में तो अष्ट सिद्धि नौ निधि थी, अणिमा, गरिमा, लघिमा, कई सारी अलग अलग प्रकार की सिद्धियां थी हनुमान जी के पास में, पर फिर भी फिर भी उन्होंने प्रभु श्री रामचंद्र जी की सेवा की। क्यों? कि प्रभु श्री रामचंद्र जी के पास में गुरु वशिष्ठ जी का दिया हुआ वो आत्मज्ञान था, वो आत्मविद्या थी, वो ब्रह्म विद्या थी, वो Advait Vedant का ज्ञान था। योग वशिष्ठ महारामायण आप कभी पढ़िए, उसमें गुरु वशिष्ठ जी ने प्रभु श्री रामचंद्र जी को कोई चमत्कारों की बात नहीं सिखाई है। योग वशिष्ठ महारामायण का कोई भी पन्ना, कोई भी श्लोक आप उठाकर देख लीजिए, आपको उसमें Advait Vedant का ज्ञान ही मिलेगा। हमारी संस्कृति ने तो इतना महान दर्शन, इतनी महान फिलॉसफी, इतना सूक्ष्म मनोविज्ञान पूर्ण पूरे विश्व को दिया हुआ है, जिससे सूक्ष्म मनोविज्ञान इस धरती पर फिर से कभी लिखा नहीं जा सकता और ये अकाट्य सत्य है। इतनी महान सभ्यता से हम आते हैं और उसको कुछ चमत्कारों तक सीमित करके रखना। हमारी संस्कृति तो कहती है कि भाई जीते जी जीवन मुक्ति प्राप्त करना, कोई मृत्यु के बाद में कोई आपको स्वर्ग का सुख दिखाए या नरक का भय दिखाए, वो वो हमारी संस्कृति नहीं सिखाती है। आप अब्राहमिक रिलीजन्स के दृष्टिकोण से, उस चश्मे से हमारी Sanatan Sanskriti को जज नहीं कर सकते, नहीं देख सकते। और सबसे दुख की बात क्या है देखिए आप दोस्तों, कि मैं देख रहा हूँ कई सारे वीडियोस किसी जादूगर को ला करके बिठा रहे हैं स्टूडियो में, तो वो क्या कह रही है कि ये जो संत है, हाँ, संत शब्द उपयोग किया, ये जो संत है वो ऐसे जो चमत्कार दिखाते हैं ये तो मैं भी कर सकती हूँ। सबसे पहली बात, कौन से संत, किस किस संत ने चमत्कार, मतलब कौन से चमत्कार की आप बात कर रहे हैं? हमारे संतों ने तो ब्रह्म विद्या, आत्मविद्या का ही ज्ञान पूरे विश्व को दिया है। सबसे पहली बात तो कथाकार, साधु, योगी, तपस्वी, हाँ, ये सब अलग होते हैं और संत अलग होते हैं। संतों का स्थान सर्वोच्च कहा गया है। कथाकार है वो कथा करते हैं। गुरुओं में भी अलग अलग प्रकार बताए गए हैं। कभी आप भगवान शिव जी ने माता पार्वती से गुरु गीता में जो बातें कही हुई है, गुरुओं के जो अलग अलग प्रकार बताए हुए हैं, वो आप पढ़िए। और जो आत्मविद्या देते हैं, ब्रह्म विद्या देते हैं, वे उन्हें परम गुरु कहा जाता है। ये भगवान शिव जी श्री गुरु गीता में कहते हैं और ऐसे गुरु की ही शरण में जाना चाहिए, ये भगवान श्री कृष्ण, भगवान शिव जी माता पार्वती से कहते हैं। पर आजकल तो भाई लोग तो कथावाचक उनको भी गुरु कह देते हैं। मतलब गुरु शब्द की जो इतनी महिमा है उसको कितना छोटा कर दिया है हमने। और जो बात मैं बता रहा था जादूगर वाली, क्या प्रेजेंट करने का प्रयास किया जा रहा है आज की नई जनरेशन के सामने कि Sanatan Sanskriti और हमारे संत ऐसे चमत्कार दिखाते हैं, यही यही चित्र दिखाने का प्रयास किया जा रहा है ना। इसलिए मैंने शुरुआत में इस वीडियो के कहा कि जो कुछ भी ये पूरा जो एक विवाद खड़ा किया गया है ना, इसके पीछे का एजेंडा कुछ और ही है, ताकि हिंदू जो भी राष्ट्रवादी विचारधारा से है वे कुछ ऐसे चमत्कार वगैरह इसका समर्थन इसका समर्थन करने में सामने आ जाए, ताकि हमारे कल्चर को वहां तक सीमित करके रख दिया जाए। जो इतना सूक्ष्म मनोविज्ञान, जो इतना सूक्ष्म Vedant Darshan, जो भक्ति योग, ज्ञान योग, कर्म योग की बातें की गई है, हमारे वेदों का, उपनिषदों का इतना सूक्ष्म जो ज्ञान है, वो सब छोड़कर हमारे कल्चर को कुछ एक जादू टोने जैसा एक दिखाने का प्रयास करना। भाई मैंने तो मैं मेरे गुरुदेव पूज्य संत श्री आसाराम जी बापू जी के आश्रम में आठ वर्षों तक रहा हूँ। मेरे गुरुदेव ने सौ दो सौ नहीं, हजार दो हजार नहीं, लाखों लाखों आदिवासियों की घर वापसी करवाई। पचास वर्षों तक मेरे गुरुदेव ने निस्वार्थ भाव से सेवा की। कभी इन सेवा कार्यों को उन्होंने लोगों के सामने नहीं लाया, नहीं कभी उस कभी उसकी एडवर्टाइजमेंट उन्होंने नहीं की, या मीडिया वालों को बुलाकर उसको कोई न्यूज चैनल्स पर उन्होंने नहीं दिखाया दिखाया। मेरे गुरुदेव के सेवा कार्य पचास वर्षों तक इतने सेवा कार्य हुए, आठ वर्षों तक मैं कई सारे आदिवासी क्षेत्रों में गया हुआ हूं, मैंने अपनी आंखों से वो वो दृश्य मैंने देखे हुए हैं। पर मेरे गुरुदेव ने कभी किसी को ये नहीं कहा कि मैं चमत्कार से तुम्हारे दुख मिटा दूंगा। मेरे गुरुदेव हमेशा कहते थे कि भाई दुखों के सर पर तो पाव रखकर आगे, दुख तो पैरों तले कुचलने की चीज होती है, लौकिक सुखों के पीछे क्या भागना। कोई लौकिक सुखों की मांग भी करता तो मेरे गुरुदेव कहते थे कि ये कितने दिन टिकेगी ये बातें। हमारी जितनी इच्छाएं होती है वो सारी इच्छाएं तो पूरी होती नहीं है, जो इच्छाएं पूरी होती है वो टिकती नहीं है। संसार तो नश्वर है, इसको तो दुखालय कहा गया है, ये तो मृत्युलोक है, ये तुम्हें शाश्वत सुख कभी नहीं दे सकता। शाश्वत सुख तो ब्रह्म विद्या, आत्मविद्या ही दे सकती है, और यही हमारी संस्कृति भी कहती है। और हमारे संत वो कोई चमत्कार से या रा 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 करके या कोई सीढ़ी छू लेने से या कोई तेल की शीशी छू लेने से आपके दुख मिट जाएंगे, ये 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 हमारे संत नहीं करते हैं। अगर किसी को कुछ पीड़ा भी है, कोई पित्त संबंधी पीड़ा है, कोई वायु संबंधी पीड़ा है, कोई कफ संबंधी पीड़ा है, तो उसको लेकर अलग अलग उपचार हमारे संत बताएंगे। आयुर्वेद के, योग के, जो पूर्ण रूप से लॉजिकल है और उसके पीछे पूरा एक विज्ञान है। ये हमारी सभ्यता है, ये हमारी संस्कृति है, कोई कथित चमत्कार नहीं। पर मतलब जो कुछ जिस प्रकार से पूरा विवाद चल रहा है ना, दोनों तरफ से, दोनों तरफ से हमारे ही कल्चर के लिए, हमारी ही Sanatan Sanskriti के लिए मुझे केवल घातक ही लग रहा है। मतलब अनीस, अब कोई भी एक आज का नया युवा जो कहता है कि भाई मुझे तो पूरा एक कोई लॉजिकल तर्कसंगत बात चाहिए, फैक्ट्स के आधार पर बात चाहिए, वो अगर ये न्यूज चैनल्स में जाकर देखेगा, वो देखेगा कि हाँ यार, ये अनीस वाले तो सही कह रहे हैं, अगर इनके पास में सच में चमत्कार है तो आकर दिखा दे लोगों को अस्पताल में जाकर वगैरह चमत्कार करके। और दूसरी तरफ फिर <laughs> कुछ राष्ट्रवादी लोग आकर ये तर्क दे रहे हैं कि भाई मिशनरीज भी तो करते हैं। तो आपने अपनी इतनी महान सभ्यता को कुछ ढोंग और पाखंड करने वालों की लेवल तक लाकर खड़ा कर दिया कि मिशनरीज करते हैं तो इसलिए हम जस्टिफाई करें, ये गलत है।
इससे हम हमारी ही महान सभ्यता का, कल्चर का अपमान कर रहे हैं, उसको छोटा कर रहे हैं। ये हमारी सभ्यता नहीं है कि कुछ कोई कहीं पर चमत्कार कर दे। भाई दुख तो पैरों तले कुचलने की चीज़ है, सुख बांटने की चीज़ है। ये मानवता, परोपकार, ये हमारी सभ्यता सिखाती है। अपने शरीर से, अपनी शारीरिक इच्छाओं से, लौकिक इच्छाओं से, भौतिक सुखों से ऊपर उठकर हम समाज की सेवा में अपने शरीर का उपयोग करें और अपने आत्म तत्व को प्राप्त करें, अपने आत्म तत्व के उस ज्ञान को प्राप्त करें। फिर से देखिए, मुझे ये बहुत बहुत जो कुछ भी हो रहा है ना, मुझे चिंता होती है सच में ये सब बातें देखकर, और इसलिए मैंने जो भी मेरे हृदय में, जो मन में बातें थी वो कही। पर मैं इतना ही कहूँगा कि गलत हो रहा है जो कुछ भी हो रहा है। हमारे अगली जनरेशन के सामने हम हमारे कल्चर को कैसे प्रेजेंट कर रहे हैं। बाकी किसी को बुरा लगा हो तो मैं माफ़ी चाहता हूँ हाथ जोड़कर। बाकी दोस्तों, आपके इस पर क्या विचार है मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।